ड्रैगन को दूसरा झटका लगा है और ये दूसरा झटका भारत ने दिया है।
इंडियंस ने चाइनीज को बड़ा धचका दिया।
जब विदेश मंत्री s jayshankar ने दक्षिण चीन सागर में चीन के साथ फिलीपींस के विवाद पर फिलीपींस के समर्थन का ऐलान किया, जिसे ड्रैगन आग बबूला हो गया और कहा कि तीसरे पक्ष को हस्तक्षेप करने का कोई अधिकार नहीं।
I take this opportunity to firmly reiterate India's support to the Philippines for upholding its national sovereignty.
आज भी उन्होंने वहां से स्टेटमेंट दी है फिलीपींस से, specially the constitution of the sea जो 1982 में लिखा था।
India has finally picked a side and it is supporting the Philippines against China.
Bharat धीरे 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 चाइना को न सिर्फ आंखें दिखा रहा है, चाइना को यह भी कह रहा है कि बेटा सुनो, हमें पता है तुम्हें कहां दर्द होता है और वहीं पे तुम्हारी हम नस दबाएंगे और तुम्हें जो उखाड़ना है बेटा तुम उखाड़ लो।
जियो पॉलिटिकली इसका इफेक्ट क्या होगा, इंडिया को इसका जो है कितना ज़्यादा कहते हैं ना कि चाइना से प्रेशर जो है बियर करना पड़ेगा, और आखिर इंडिया ने ऐसा किया क्यों?
एक जमाना था जब भारत चीन का नाम नहीं लेता था।
जयशंकर साहब निकले हुए हैं। जयशंकर साहब जो सिंगापुर और फिलीपींस जाना दर हकीकत, और फिर उसके बाद मोदी जी का भूटान में जाना, ये सारा दर हकीकत is basically to flex the muscle against China.
India को इसके ऊपर खराज तहसीन पेश करता हूं मैं।
अच्छा, कितना अच्छा काम किया उन्होंने।
हाँ, यस, हाँ, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया। See, this is how a nation rise.
कैसे भारत धीरे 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 चाइना को न सिर्फ आंखें दिखा रहा है, चाइना को यह भी कह रहा है कि बेटा सुनो, हमें पता है तुम्हें कहां दर्द होता है और वहीं पे तुम्हारी हम नस दबाएंगे और तुम्हें जो उखाड़ना है बेटा तुम उखाड़ लो। और ये हुआ है, ये हुआ है दोस्तों। एक जमाना था जब भारत चीन का नाम नहीं लेता था। चीन ने क्या करा ना, देखो बात यह होती है कि कुत्तों को घी हजम नहीं होता। चाइना वही कुत्ता है जिसको घी हजम नहीं होता। हम इज्जत दे रहे थे, उसको इज्जत हजम नहीं हुई। फिर भारत ने सोचा ठीक है, अगर इसको इज्जत नहीं हजम होती तो उसको बेइज्जती हजम होगी, कुछ तो हजम होगा इसको। चाइना ने बड़ी कोशिश करी कि भारत ने अब धीरे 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 चाइना को घेरना शुरू कर दिया। और चाइनीज ना थोड़े से, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं ना दोस्तों, दे आर परप्लेक्स्ड, वो थोड़े से जिसको कहते हैं कि वो असमंजस में है यार कि हो क्या रहा है ये अचानक भारत को हो क्या गया। वो भारत जो चुपचाप प्यार मोहब्बत से बात करता था और ये कहता था कि चीन हमारा पड़ोसी है और हमें चीन के साथ कोऑपरेट करना चाहिए, आज की तारीख में वो भारत सिर्फ आंखें नहीं दिखा रहा, वो आसपास के लोगों को कह रहा है कि भारत के साथ आओ और हम सब मिलकर आंखें दिखाते हैं इसको। अब मैं आपको बताता हूं हुआ क्या है, मैटर क्या हुआ है दोस्तों। देखिए, फिलीपींस, आप जानते हैं फिलीपींस और चाइना के बीच में एक लड़ाई चल रही है साउथ चाइना सी को लेकर। चाइना का यह मानना है कि क्योंकि उस समुंदर का नाम चाइना सी है, साउथ चाइना सी, उसमें चाइना आ जाता है, तो जाहिर सी बात है चाइना कहता है ये तो हमारा है, इसमें तो चाइना है। ओ भाई साहब, इस तरीके से तो पूरा इंडियन ओशन फिर इंडिया का हो गया। पर ऐसा है नहीं ना सच में, वो तो नाम दिया गया है। इसका मतलब यह थोड़ा है कि इंडियन ओशन पूरा का पूरा इंडिया का है और इंडिया की परमिशन के बगैर कोई इंडियन ओशन में आ नहीं सकता, ऐसा तो है नहीं।
चाइना ने यही गुंडागर्दी कर रखी है और भारत ने क्लियरली भारत ने क्लियरली यह कह दिया है कि it stands with Indonesia. अब देखिए कितनी बड़ी बात है, यह बात कितनी बड़ी है, मैं आपको समझाता हूं दोस्तों। भारत के foreign minister doctor S Jaishankar Manila गए, जो कि फिलीपींस की कैपिटल है, और वहां पे उनको आश्वासन दिया, फिलीपींस की सरकार को आश्वासन दिया कि भारत आपके साथ खड़ा हुआ है, डोंट वरी, चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चीनी मीनी चाऊ चाऊ को लात मार मार के सुअर बनाएंगे इसको, we are with you. Philippines वही देश है जिसको भारत ने ब्रह्मोस दिया। चाइना बड़ा फड़फड़ाया भाई, बड़ा फड़फड़ाया कि भारत ने ब्रह्मोस जैसी मिसाइल कैसे दे दी। अब ब्रह्मोस की काट नहीं है इनके पास। अगर फिलीपींस ब्रह्मोस फायर करता है तो ये चाउमीन खाते रहेंगे और वो घुस जाएगा उसको जहां घुसना है। इससे बड़े डरे हुए हैं चाइनीज। अब चाइनीज डरे हुए हैं, वापस गए फिलीपींस डॉक्टर जयशंकर। और डॉक्टर जयशंकर ने फिलीपींस में क्या बोला दोस्तों? बोला कि हम आपके साथ खड़े हैं और बोला कि आपके साथ हम कोऑपरेशन करेंगे डिफेंस और सिक्योरिटी में। अगर आप मैप पे देखोगे ना फिलीपींस, एडिटर साहब जरा मैप पे दिखाइए फिलीपींस। अब आप समझ गए चाइना का गला क्यों सूख रहा है, क्योंकि भारत गया फिलीपींस में और फिलीपींस के साथ बोला कि आपकी और चीन के बीच में जो मतभेद है, आपके और चीन के बीच में जो एरिया को लेके, जो समुंदर को लेके इतने सालों की, इतने दशकों की जो लड़ाई है ना, उस लड़ाई में भाई हम आपके साथ खड़े हैं, चाइना के साथ नहीं खड़े, आपके साथ खड़े हैं। और हम आपके साथ कोऑपरेशन डिफेंस में लेके, सिक्योरिटी में लेके, हम आपको हर फील्ड में आपके साथ कोऑपरेशन साइन करने को तैयार है, भारत आपके साथ खड़ा है, आने दो इसको। यह बात हो गई है। अच्छा, यह बात चाइना को समझ में नहीं आती। चाइना कहता है यार ये तो बिल्कुल अजीब सी बात हो गई, हम तो जब भी कुछ कहते थे दुनिया कहती थी जी हजूर जी हजूर, चाइनीज आ गए, चाइनीज आ गए, अब क्या हो रहा है? और भारत में ऐसे कई लोग थे, कई नेता थे, मैं नाम नहीं लूंगा, फिर ये मामला पॉलिटिकल हो जाएगा।
इस वक्त जो चीजें हैं, डॉक्टर जयशंकर जो थे वो सबसे पहले वो सिंगापुर गए थे और उसके बाद वो आज फिलीपींस के अंदर हैं। बड़ी ज़बरदस्त स्पीच उन्होंने दी, खासकर जो रशिया का, जो रशिया के अंदर अटैक हुआ मास्को पे, उसके ऊपर उन्होंने सिंगापुर से कहा था कि भाई terrorist is a terrorist regardless which language he speaks और नो मोर एक्सक्यूजेस। दर हकीकत उनका इशारा तो सिंगापुर से उन्होंने कहा था, इशारा तो पाकिस्तान की तरफ ही था। आज भी उन्होंने वहां से स्टेटमेंट दी है फिलीपींस से, specially the constitution of the sea जो 1982 में लिखा था, और उसको उन्होंने स्पीच के अंदर अपनी जो थी उस पर उन्होंने हवाला दिया है कि सारी पार्टीज को उस पर पाबंद रहना चाहिए। और जो साउथ चाइना सी है जिसके ऊपर चाइना अपना काफी हक समझता है, और फिलीपीन का भी काफी पानी जो है वो जो समुद्री उसकी हदूद है उसके ऊपर कब्जा कर रखा है। तो इट वाज अ वेरी दो चार चीजें इस वक्त आज की जो खबरों में मैं बताना चाहूंगा। एक तो मालदीव के भाईजान जो दाढ़ी वाले हैं वो भी थोड़े नरम हो गए हैं, उन्होंने क्योंकि आज उन्होंने भारत को, भारत का कर्जा है काफी और उन्होंने रीस्केड्यूल कराना था, तो वो थोड़े भारत के भी गीत गा रहे हैं। वो लोग उससे गलत मतलब ले रहे हैं कि शायद he is a is a change of heart. लेकिन जयशंकर साहब निकले हुए हैं। जयशंकर साहब जो सिंगापुर और फिलीपीन जाना दर हकीकत, और फिर उसके बाद मोदी जी का भूटान में जाना, ये सारा दर हकीकत is basically to flex the muscle against China. और दूसरा इलेक्शन इलेक्शन हो रहा है। मोदी साहब 400 नहीं तो 370-80 सीटें तो जरूर लेंगे। पॉपुलर हैं इस वक्त। मोदी साहब का जो जादू है वो सर चढ़ के बोल रहा है भारत के अंदर।
जाएगा।
सो इंडियंस को तो, चाइनीज को तो इंडियन अच्छे लगेंगे, क्योंकि हम उनको क्या दे रहे हैं? लायबिलिटीज। हम उनको क्या दे रहे हैं? आप देखें ना कि अब चाइनीज के ऊपर एक बहुत बड़ा प्रेशर है कि भाई सारे उनको वेस्टर्न ममालिक पूछते हैं, यार ये पाकिस्तान में आपके बंदे बड़े मारे जाते हैं, वाई दसो सन एंड चाइनीज सारी बात है, दे गेट एम्बेरस्ड। अच्छा, ये नहीं है कि पाकिस्तान की जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं वो कुछ नहीं कर रही। दो सिक्योरिटी डिवीजन रेज की हुई हैं, उनको प्रोटोकॉल, सिक्योरिटियाँ, गार्ड, पुलिस, हर चीज़ साथ होती है। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये बुलेट बॉम्ब प्रूफ गाड़ियाँ नहीं थी इन लोगों की। अगर बॉम्ब प्रूफ होती तो पोजीशन और होती। ये बॉम्ब प्रूफ गाड़ियाँ नहीं थी जिसकी वजह से वो कल वो हमला करने में कामयाब हो गए एंड then उन्होंने उड़ा दिया। अब किधर किधर बॉम्ब प्रूफ गाड़ी दें? क्वेश्चन ये होता है ना कि आपनी कॉस्ट हर चीज़ की। और दहशतगर्दों को पता था। अच्छा, जहाँ पे कल उन्होंने दहशतगर्दों ने चाइनीज़ को मारा है, 2013 में भी मारा था। हमारा देखें, मैंने मैं एक बात बताऊँ, मुझे ये चीज़ बड़ी क्लियर नज़र आ रही है कि चाइनीज़ जो है ना, every passing day they consider and take Indians more serious than Pakistan.